अक्सर कहा जाता है कि बच्चों को अपने बड़े बुजुर्गों की बातें मान लेनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि बड़े बुजुर्गों को जिंदगी का अनुभव हमसे ज्यादा होता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ बात हो रही है हुमायूं और उनके पिता बाबर की। बाबर ने हुमायूं को लाख समझाया कि शेरशाह सूरी को जो है उससे बचकर रहना, इस पर अपनी नजर रखना, लेकिन दोस्तों हुमायूं ने अपने पिता की बात नहीं मानी और परिणाम उसका क्या हुआ? परिणाम हुआ द्वितीय अफगान वंश की स्थापना, जिसका संस्थापक था दोस्तों शेरशाह सूरी। बिल्कुल दोस्तों नमस्कार, मैं Nirmal Singh आज लेकर आया हूं एक नई सीरीज। एक नई सीरीज की शुरुआत हुई है दोस्तों इतिहास Academy के चैनल पर, और इस सीरीज का नाम जैसा कि आप सभी ने देख लिया है, नाम है इस सीरीज का इतिहास की जड़ी बूटी। जी हाँ दोस्तों, देखिए जिस प्रकार प्राचीन समय में औषधियां, जड़ी बूटियां हमारे स्वास्थ्य को ठीक रखने का काम करती थी, उसी प्रकार दोस्तों इतिहास की यह जड़ी बूटी आपके NET JRF एग्जाम के अंदर दोस्तों बहुत काम आने वाली है। एग्जाम रूपी आपका जो सिलेबस है, या हम कह सकते हैं कि परीक्षा रूपी जो दोस्तों आपका स्वास्थ्य है उसको ठीक रखने में, उसको ठीक रखने में मददगार साबित होगी दोस्तों यह है जड़ी बूटी। इसके माध्यम से हम क्या करने वाले हैं, रोज रेगुलर आपके सामने वीडियोस आएगी दोस्तों, और उसमें इतिहास की कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं का जिक्र किया जाएगा, और न सिर्फ वह घटनाएं महत्वपूर्ण होंगी बल्कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बेहद जरूरी होंगी। जी हाँ, और आज पहला ही, पहली ही क्लास है जिसमें हम पढ़ेंगे दोस्तों चौसा का युद्ध और चमड़े के सिक्के। अक्सर परीक्षाओं में पूछा भी जाता है। जी हाँ दोस्तों, हम जानेंगे निजाम भिश्ती के बारे में, हम जानेंगे कि आखिरकार ये भिश्ती काम क्या किया करते थे और आखिरकार कैसे इस भिश्ती ने दोस्तों हुमायूं को बचाया और बन गया आधे दिन का राजा। सारी बात जानेंगे। चलिए थोड़ी सी बात करते हैं चौसा के युद्ध की। आ जाइए दोस्तों, चौसा का युद्ध जो कि जून पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ा गया था, और लड़ा गया था किसके बीच में? हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में। जी हाँ दोस्तों, शेरशाह सूरी जो कि बुढ़ापे में राजा बना था, शेरशाह सूरी जिसने रुपया नामक सिक्का चलाया था, शेरशाह सूरी जिसने सासाराम में दोस्तों अपनी मृत्यु से पहले ही अपना मकबरा बना लिया था, सासाराम बिहार में। दोस्तों शेरशाह सूरी जो कि कालिंजर अभियान के तहत पंद्रह सौ पैंतालीस में उक्का नामक तोप से खुद ही जलकर जो है मारा गया। दोस्तों शेरशाह सूरी जिसने पांच साल तक शासन किया और पांच साल के अंदर इतना महत्वपूर्ण प्रशासन संभाला कि अकबर ने भी आगे चलकर शेरशाह सूरी के प्रशासनिक जो कार्य हैं उनको फॉलो किया। और शेरशाह सूरी के बारे में जितना कहे उतना कम है, काफी महत्वपूर्ण काम इसने अपने पांच साल में कर दिए थे। तो दोस्तों शेरशाह सूरी ने बाबर की सेना में रहकर भी कुछ समय काम किया था, और बाबर ने शेरशाह सूरी के चेहरे पर दोस्तों भांप लिया था, एक भावी राज्य के भावी राजा के चिन्ह को भांप लिया था। और दोस्तों बाबर ने हुमायूं से कहा भी था कि आप जो है इससे बचकर रहना, भविष्य में ये कभी भी जो है विद्रोह कर सकते हैं। लेकिन हुमायूं जो है वह अपने पिता की बात नहीं मानता है और परिणाम होता है दोस्तों चौसा का युद्ध और उसके बाद में बिल्लो कन्नौज या फिर बिलग्राम का युद्ध। और दोस्तों कन्नौज या फिर बिलग्राम के युद्ध के पश्चात जो है मुगल सत्ता जो है समाप्त हो जाती है कुछ समय के लिए और हुमायूं को हिंदुस्तान से खदेड़ दिया जाता है। लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी, हम बात कर रहे हैं दोस्तों चौसा के युद्ध की, जो कि जून पंद्रह सौ उनतालीस में होता है। इसके अंदर विजय रहता है कौन, शेरशाह सूरी रहता है विजय इसके अंदर। देखिए दोस्तों होता कुछ ऐसा है कि इसमें हुमायूं जो है वह अपनी जान बचाने के लिए दोस्तों नदी में कूद जाता है और यहीं पर जो है दोस्तों निजाम भिश्ती जो है वह हुमायूं की मदद करता है, नदी को पार करवाता है और हुमायूं को सुरक्षित स्थान पर ले जाता है। और हुमायूं जो है वह निजाम भिश्ती से कहता है कि जिस दिन मुझे मेरा साम्राज्य वापस मिलेगा उस दिन मैं तुम्हें, तुम जो कहोगे वो तुम्हें दूंगा। बिल्कुल दोस्तों आ जाइए देखते हैं एक दृश्य जिसमें निजाम भिश्ती हुमायूं की मदद करता है और हुमायूं को जो है नदी पार करवाता है। दोस्तों आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि हुमायूं को नदी पार करवाते हुए निजाम भिश्ती। देखिए दोस्तों आराम से इस तस्वीर को देखिए कि किस प्रकार मुगल शासक हुमायूं को जो है भिश्ती जो है क्या करवा रहे हैं, नदी पार करवा रहे हैं। आखिर ये भिश्ती कौन होते थे, आखिर इन भिश्तियों का काम क्या होता था, ये भिश्ती कैसे युद्ध के अंदर सिपाहियों की मदद करते थे, किस प्रकार ये भिश्ती जो है अपना रोल निभाते थे युद्ध के अंदर। दोस्तों एक एक बात जानेंगे। आपको ये कुछ दिख रहा होगा यहाँ पर एक पानी से भरा हुआ, दोस्तों ये मशक है। ये क्या है, ये है दोस्तों मशक जो कि बकरे की खाल से बनता था और दोस्तों इसमें पानी होता था। भिश्तियों का काम क्या होता था, भिश्तियों का काम होता था युद्ध में सिपाहियों को पानी पिलाना। जी हाँ दोस्तों, युद्ध में घायल सिपाहियों को या फिर युद्ध लड़ रहे सिपाहियों को पानी पिलाने का काम करते थे भिश्ती। और दोस्तों ये भिश्ती किसी भी सेना में शामिल नहीं होते थे, ये दोनों ही सेना को जो है समान रूप से सेवाएं देते थे। इसी प्रकार हुमायूं को खतरे में देख दोस्तों निजाम भिश्ती ने जो है हुमायूं की मदद की थी। बिल्कुल, चलिए दोस्तों आगे देखते हैं कुछ और महत्वपूर्ण बातें। आधे दिन का राजा जिसने चमड़े के सिक्के चलाए। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको यहां पर जो है निजाम भिश्ती की तस्वीर दिख रही है दोस्तों, ये देखिए ये मशक इन्होंने हाथ में ले रखा है जिसमें पानी भरा होता था जो कि सिपाहियों को पिलाया जाता था युद्ध के दौरान। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से इस मशक से पानी जो है सिपाहियों को पिलाया जाता था। ठीक है दोस्तों, यह है निजाम भिश्ती। तो जिस प्रकार से हुमायूं ने वचन दिया था कि जिस दिन मुझे मेरा साम्राज्य वापस मिलेगा मैं तुम जो कहोगे तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करूंगा, और निजाम भिश्ती ने भी बड़े ही आनंद में कह दिया कि मुझे आप एक दिन का राजा बना दीजिए। और दोस्तों हुमायूं ने वचन दिया था तो हुमायूं को वचन करना पड़ा पूरा। और हुमायूं ने जो है दोस्तों लगभग आधे दिन के लिए निजाम भिश्ती को क्या बना दिया, राजा। और अपनी इतिहास में पहचान को हमेशा जिंदा रखने के लिए इन्होंने भी चला दिए क्या, चमड़े के सिक्के। और दोस्तों यह प्रश्न जो है परीक्षाओं में बहुत बार पूछा जाता है। चलिए दोस्तों देखते हैं कि ये भिश्ती क्या काम करते थे। आपको तस्वीरों में दिख रहा होगा, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर एक भिश्ती है जो कि इस मशक में, मशक क्या होती है साथियों देख सकते हैं, बकरे के खाल से बना पानी भरने का थैला, पानी पिलाते हुए एक भिश्ती, यानी कि थैले से पानी पिलाते हुए एक भिश्ती। देखिए दोस्तों इस मशक के अंदर आगे इस प्रकार से जो है एक पाइप सी, हम कह सकते हैं चोंच सी लगी होती थी जहां से पानी जाता था, और ये देखिए पानी यहाँ पर ही पिला रहे हैं। इस प्रकार से ये मशक जो है पीछे लगा के रखते थे। ये देखिए दोस्तों ये मशक जो है दोस्तों इससे जो है पानी पिलाने का कार्य किया जाता था। बस निजाम भिश्ती भी अपनी सेवाएं दे रहा था और उसी दौरान उन्होंने देखा कि हुमायूं जो है संकट में है और हुमायूं की मदद करते हैं। और हुमायूं ने दोस्तों वचन दिया था, तो इसी वचन के चलते जो है हुमायूं जो है उसे राजा बनाता है और राजा बनाने के पश्चात जो है निजाम भिश्ती जो है चमड़े के सिक्के चलाता है। हुमायूं के शासनकाल में दोस्तों चमड़े के सिक्के चलते हैं, ठीक है। और चौसा के युद्ध की जानकारी दोस्तों हमें कुछ जो चौसा नामक जो स्थान है दोस्तों बिहार के अंदर, वहां पर कुछ जो है दोस्तों शिला पट्टियों पर जो है जानकारी हमें देखने को मिलती है। अभी देखेंगे आगे। देखिए दोस्तों ये है चमड़े का सिक्का, ठीक है। ये जो है इसकी पीडीएफ आपको पूरी मिल जाएगी किस पे, टेलीग्राम पे। पढ़ते हैं, बिहार के बक्सर के निकट चौसा नामक स्थान पर जो गंगा और कर्मनाशा नदी के बीच स्थित है, यानी कि चौसा जो जगह है यह गंगा और कर्मनाशा नदी के बीच में स्थित है। और हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में युद्ध हुआ था दोस्तों, चौसा का युद्ध जून पंद्रह सौ उनतालीस में। और इस लड़ाई में हुमायूं अपनी जान बचाने के लिए गंगा नदी में कूद जाता है। और दोस्तों चौसा ग्राम के ही निजाम नामक भिश्ती, और भिश्तियों का काम क्या होता था, पानी पिलाने का, जैसे कि मैंने आपको बताया। भिश्ती ने मशक के सहारे, दोस्तों पीछे तस्वीर आपने देखी थी, मशक क्या होती है आपको पता चल गया है। मशक जिसके अंदर पानी भरा होता है जो कि बकरे की खाल का बना होता है, ठीक है। मशक के सहारे बादशाह हुमायूं को तैरकर गंगा नदी पार करवाई और हुमायूं की जान बचाई। हुमायूं ने अपनी प्राण रक्षा के बदले निजाम भिश्ती को दिल्ली की गद्दी पर एक दिन के लिए चौसा गांव में लगी शिलाकृति के अनुसार आधे दिन के लिए, देखिए दोस्तों ये जो शिलाकृति आपको दिख रही है ये चौसा गांव में लगी है और यहां साफ लिखा है कि चौसा गांव का ही निजाम नामक भिश्ती ने मशक के सहारे बादशाह हुमायूं को गंगा नदी तैरकर पार करवाई तथा उनकी जान बचाई। और हुमायूं ने अपनी प्राण रक्षा के बदले भिश्ती निजाम को दिल्ली की गद्दी आधे दिन के लिए, देखिए दोस्तों यहां पर क्या लिखा है, आधे दिन के लिए, ठीक है, दे दी। और इस आधे दिन की बादशाहत के दौरान निजाम ने पूरे देश में चमड़े के सिक्के चलाए थे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इस आधे दिन के बादशाहत के दौरान निजाम क्या करता है, चमड़े के सिक्के चलाता है। अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है दोस्तों, और जो चीजें परीक्षाएं में पूछी जाती है इतिहास Academy का वो फर्ज है, मेरा वो फर्ज है आप तक वो जानकारी साझा की जाए। दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि ये सीरीज आपको कैसी लगी। आज तो पहली क्लास है, लेकिन दोस्तों नेक्स्ट क्लास में इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आऊंगा। वो हर एक टॉपिक पर डिस्कस करूंगा जो कि इतिहास के दृष्टिकोण से और हमारे NET JRF परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट होगा, सब पर दोस्तों बात करेंगे। और दोस्तों बाकी की जो क्लासें चल रही है वैसे ही रेगुलर रहेगी। अभी एक दो दिन में आपको नव पाषाण काल पर भी वीडियो मिल जाएगी। मुझे पता है मध्य पाषाण काल तक मैंने करवा दिया है, नव पाषाण काल पर भी आपको वीडियो मिल जाएगी, निश्चिंत रहे। और दोस्तों ये सीरीज आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, क्योंकि आपके कमेंट ही हमारा मनोबल बढ़ाते हैं, हमारा मोटिवेशन बढ़ाते हैं। चलिए दोस्तों, तो आज ये छोटी सी जानकारी आपके लिए लेकर आया था। कल मिलेंगे किसी और जानकारी के साथ, किसी महत्वपूर्ण और रोचक तथ्य के साथ, न सिर्फ रोचक बल्कि परीक्षा के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
Please like and subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to never miss new video updates.